नमस्कार साथियों, मैं कृष्णानंद सिंह और आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. Bihar के नियोजित शिक्षकों से संबंधित यह वीडियो है। अनेक शिक्षकों का दक्षता परीक्षा ली गई थी, जिसमें से कुछ शिक्षक अनुत्तीर्ण यानी कि फेल हो गए थे। शिक्षा विभाग बिहार सरकार के द्वारा यानी कि प्राथमिक शिक्षा निदेशालय के द्वारा यह पत्र जारी किया गया है। तिथि सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस को है और इसमें स्पष्ट रूप से इस बात का मेंशन किया गया है कि जो शिक्षक दक्षता परीक्षा में फेल हो गए हैं उसके लिए छः माह का प्रशिक्षण कोर्स चलेगा, यानी छः माह का उसे ट्रेनिंग दिया जाएगा। इसके बाद आ, एक दूसरा पत्र इसके बाद हम लोग समझेंगे, देखेंगे और वह जारी किया गया है। उसमें स्पष्ट रूप से इस बात की जानकारी दी गई है कि अलग-अलग जिला में इसकी संख्या कितनी है तथा इसका जो छः माह का प्रशिक्षण होगा, छः माह की जो ट्रेनिंग होगी, वह केंद्र यानी कि प्रशिक्षण स्थल, प्रशिक्षण केंद्र कहाँ होगा, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। तो इस पत्र का आप आप लोग अवलोकन कर ही चुके हैं। इसमें प्रशिक्षण तिथि इस प्रकार से कही गई है कि दो सात दो हज़ार बाईस से प्रारंभ होगा और प्रथम सप्ताह से यानी कि जुलाई माह के प्रथम सप्ताह से प्रत्येक शनिवार और रविवार को प्रशिक्षण दिया जाएगा, वह भी कॉन्टैक्ट क्लास के माध्यम से। उसके बाद हम लोग मुख्य रूप से इस वीडियो में जो अलग-अलग जिला में इसकी संख्या क्या है, यानी कि अनुत्तीर्ण जो नियोजित शिक्षक है, फेल नियोजित शिक्षक जो दक्षता परीक्षा में पास नहीं हो पाए थे, उनकी संख्या कितनी और उनका प्रशिक्षण स्थल कहाँ है, इस पत्र से समझ सकते हैं कि इसमें स्पष्ट रूप से अंकित किया गया है कि असफल शिक्षकों की जिलावार संख्या से स्पष्ट होता है कि अधिकतम अधिकांश जिलों में इसकी संख्या बहुत कम है, यानी कि ज़्यादा इसकी संख्या नहीं है। तो ऐसी स्थिति में शिक्षकों के संख्या के आधार पर प्रत्येक जिला में कक्षाओं का संचालन की ट्रेनिंग करने की सुविधा उपलब्ध कराना संभव नहीं होता है। तो शिक्षकों की संख्या के आधार पर कक्षाओं का संचालन प्रमंडल अथवा जिला स्तर पर कराए जाने की बात कही गई है। अतः प्रशिक्षण हेतु एक प्रस्ताव तैयार किया गया है और वह प्रस्ताव संख्या के आधार पर प्रस्ताव तैयार किया गया है और वह प्रस्ताव इस प्रकार से है। क्रम संख्या एक पे हम लोग ध्यान देंगे। इसमें कुल असफल शिक्षक जो कि प्रतिभागी होंगे, प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे, उसकी संख्या बयालीस दी हुई है। अरवल में एक है, उसके बाद औरंगाबाद में यहाँ पे पाँच है, गया में चौबीस है, जहानाबाद में एक है और नवादा में फिर ग्यारह है प्रतिभागियों की संख्या। और इसका जो प्रशिक्षण संस्थान है वह गया डाइट में निर्धारित किया गया है और बैच प्रथम होगा यह।
इसी प्रकार से हम लोग आगे बढ़ करके सभी जिला में कहाँ कहाँ कितने शिक्षक हैं उसकी संख्या को देखेंगे और प्रशिक्षण स्थान कहाँ है उसको समझ लेते हैं। दूसरा में है अररिया, जिसमें सतहत्तर शिक्षक फेल हुए थे और इनका प्रशिक्षण संस्थान डायट फारबिसगंज अररिया है और बैच पहला ही होगा यह भी। उसके बाद तीसरा है, इसमें कुल तीस और सफल शिक्षक प्रतिभागी हैं और बांका इसमें है तीस, फिर भागलपुर दस और इसका बांका और भागलपुर का यानी जिन उन शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण संस्थान भागलपुर डाइट रखा गया है। फिर चौथा में है भोजपुर, बक्सर, कैमूर, नालंदा, पटना, रोहतास, आप देख सकते हैं। और इनकी संख्या भी यहाँ पे दर्शाई गई है आठ सात तीन आठ पाँच दो और कुल यहाँ पे मिला करके तीस बताया गया है। और इनका प्रशिक्षण संस्थान पीटीईसी महेंद्रू पटना निर्धारित किया गया है। उसके बाद पाँचवा नंबर पे हम लोग जा चुके हैं क्रम संख्या में। इसमें कुल शिक्षकों की संख्या अट्ठावन अंठावन है। बेगूसराय में तेरह, जमुई में अट्ठारह, खगड़िया में सात, लखीसराय में तेरह, मुंगेर में छः और शेखपुरा में एक है। और इनका प्रशिक्षण संस्थान मुंगेर डाइट पूरब सराय निर्धारित किया गया है। बैच एक ही चलेगा। फिर उसके बाद छठा क्रम में है कुल शिक्षकों की संख्या 61 है। पूर्वी चंपारण में 20, फिर मुजफ्फरपुर में 11, उसके बाद पश्चिमी चंपारण आठ है, शिवहर में तीन, सीतामढ़ी में चौदह और वैशाली में आठ है। और इसका प्रशिक्षण संस्थान मुजफ्फरपुर डायट रामबाग मुजफ्फरपुर है। एक ही बैच चलेगा वहाँ भी। उसके बाद सातवां नंबर में हम लोग आ चुके हैं। इसमें समस्तीपुर दरभंगा दोनों मिला करके 25 और 36 कुल 61 है और प्रशिक्षण संस्थान उन शिक्षकों का दरभंगा डाइट है, एक ही बैच चलेगा वहाँ भी। उसके बाद आठवें नंबर में है गोपालगंज, सारण, सिवान, कुल शिक्षकों की संख्या 12 है, तीन, पाँच और चार करके, और प्रशिक्षण संस्थान सारण डाइट एक ही बैच वहाँ भी चलेगा। इसके बाद आगे इस प्रकार से है सुपौल और सहरसा, सुपौल में छियासठ शिक्षक, उसके बाद सहरसा में उनतीस, कुल 95 है। और इसका प्रशिक्षण संस्थान सहरसा सीटीई यहाँ पे दो बैच निर्धारित किया गया है। उसके बाद दसवां नंबर में मधेपुरा है, कुल शिक्षकों की संख्या चौवालीस, मधेपुरा डाइट एक ही बैच वहाँ पे संचालित होगा। और फिर ग्यारह नंबर में है कटिहार, कुल शिक्षकों की संख्या यहाँ पे सत्तावन बताई जा रही है, फिफ्टी सेवन।
और कटिहार डाइट, इसमें प्रशिक्षण संस्थान है, बैच पहला ही, एक ही बैच चलेगा। बारहवा किशनगंज है, सिक्सटी वन है और किशनगंज डाइट है, पहला बैच यानी कि एक ही बैच वहाँ भी संचालित किया जाएगा। उसके बाद तेरह नंबर में है मधुबनी, जिनमें शिक्षकों की संख्या चौवालीस है और प्रशिक्षण संस्थान मधुबनी डाइट है, एक ही बैच वहाँ भी संचालित किया जाएगा। उसके बाद चौदह नंबर हम लोग अंतिम नंबर पे पहुँच चुके हैं पूर्णिया, जिसमें कुल शिक्षकों की संख्या चौवालीस है और इनका प्रशिक्षण संस्थान यानी कि प्रशिक्षण स्थल पूर्णिया डाइट है और एक ही बैच वहाँ पे भी संचालित होगा। इस तरह से कुल और सफल शिक्षक प्रतिभागियों की संख्या सात सौ बाईस है और इनकी यानी इनका जो प्रशिक्षण होगा वह कहाँ कहाँ प्रशिक्षण स्थल है इसकी जानकारी प्राप्त की और कितने किन किन जिला में कितने असफल शिक्षक प्रतिभागी है, इन सारे बातों को इस वीडियो के माध्यम से समझे हम लोग। बस आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, good bye.